Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में जो आपका फोर्थ पेपर ऑप्शनल पेपर जो है समावेशी शिक्षा। ठीक है, अगर मैं बात करूं अकॉर्डिंग टू कानपुर यूनिवर्सिटी तो आपका एग्जाम 24 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, जिसमें हमारी क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ कंटिन्यू है चारों पेपर की। समावेशी शिक्षा के आज हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। कल हमने समावेशी शिक्षा के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं। वो क्लास अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। आज समावेशी शिक्षा के हम आगे के 10 क्वेश्चंस कवर करेंगे। हमने कल समावेशी शिक्षा की विशेषताएं और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को भी डिस्कस किया था। अनुसूचित जनजाति का क्या अर्थ होता है, परिभाषाएं क्या होती हैं और पिछड़े बालक का क्या अर्थ होता है, इन सभी क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से हमने समझा था। विकलांगता क्या है, है ना, मानसिक मंदता क्या है और इनकी विशेषताएं क्या होती हैं। ठीक है, शारीरिक रूप से विकलांग बालकों के लिए क्या शैक्षिक प्रावधान है, अधिगम असमर्थता क्या होती है, इसके रीजंस क्या होते हैं। ठीक है, ये सभी क्वेश्चंस हमने बहुत अच्छे तरीके से समझे थे। आज हम क्वेश्चन नंबर 11 से डिस्कस करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कहता है विशिष्ट शिक्षा के कौन-कौन से सिद्धांत हैं, प्रकाश डालिए। देखिए, विशिष्ट शिक्षा निम्नलिखित सिद्धांतों पर आधारित है। एक तो पहली बात यह है, विशिष्ट शिक्षा यानी कि जो विशेष शिक्षा होती है, जो स्पेसिफिक एजुकेशन होती है, ये उसके प्रिंसिपल्स की बात कर रहा है। फर्स्ट इसका जो प्रिंसिपल है वो है क्या है, कोई निरस्त नहीं, इसमें नो कैंसिलेशन, यानी कि शारीरिक रूप से बाधित सभी बालकों को निःशुल्क उपयुक्त शिक्षा मिलनी चाहिए। ठीक है, सामान्य शिक्षा संस्थाओं में किसी बालक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करने का विकल्प किसी विद्यालय की व्यवस्था में नहीं। ऐसा नहीं है कि आप किसी, कोई बालक है वो मंदबुद्धि है या विकलांग है या जो है कि, अ, मानसिक रूप से वो विकलांग है, तो ऐसा नहीं कि आप उस बालक को एडमिशन नहीं देंगे या उसको पढ़ाने से आप मना कर देंगे। नहीं, नो कैंसिलेशन, आप किसी भी प्रकार का आपके पास विकल्प नहीं है कि आप उसको अस्वीकार करते हैं। ठीक है, आपको बालक को लेना होगा और फिर उसको पढ़ाना होगा। ठीक है, चलिए, और उसको निःशुल्क उपयुक्त शिक्षा मिलनी जरूरी है। नेक्स्ट इसका जो सिद्धांत है वो ये है कि व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर आप शिक्षा देंगे। ठीक है, क्योंकि हर बालक की अपनी योग्यता क्षमता अलग है और कोई तेज सीखता है, कोई धीमी गति से सीखता है। ठीक है, कोई बार-बार समझाने पर भी नहीं सीखता है। जो बालक जिस तरीके का है उसके हिसाब से उसको शिक्षा दीजिए। प्रत्येक विशिष्ट बालक में कुछ न कुछ विभिन्नताएं होती हैं। कुछ छात्र अन्य छात्रों से अधिकांश गुणों में सर्वथा भिन्न होते हैं, जो शिक्षा की ओर विशेष झुकाव रखते हैं। ऐसे छात्रों को विशेष शिक्षण आवश्यकताएं विशिष्ट शिक्षा के माध्यम से पूरी की जानी चाहिए। तीसरा सिद्धांत है विशिष्ट प्रक्रिया यानी कि स्पेशल प्रोसेस। विशिष्ट शिक्षा एक विशिष्ट प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक विशिष्ट शिक्षक विकलांग बालकों को संसाधन कक्ष, विशिष्ट उपकरण युक्त कक्षा कक्ष में शिक्षा प्रदान करते हैं। कहने का मतलब है इसमें स्पेशल प्रोसेस चलता है, ठीक है। यहाँ पे एक विशेष प्रक्रिया चलती है जिसके माध्यम से विशेष शिक्षक विकलांग बालकों को संसाधन कक्ष विशेष उपकरणों के माध्यम से शिक्षा देने का प्रयास करता है। यहाँ पे पेरेंट्स का भी सपोर्ट चाहिए। यदि शारीरिक रूप से बाधित बालकों के माता-पिता भी शिक्षण कार्यक्रमों में इंटरेस्ट लेते हैं तो विशिष्ट शिक्षण कार्यक्रमों को अधिक प्रभावशाली बनाया जा सकता है। अगला है प्रेरणा का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन। सामान्यतः बालक जब कोई भी विषय वस्तु को सीखने के लिए मोटिवेट होता है तो उस पाठ को वो जल्दी और आसानी से सीख लेता है, ठीक है। यदि आपके अंदर मोटिवेशन है, यदि आप खुद इंस्पायर्ड हैं तो आप चीज़ों को जल्दी सीखते हैं। इस प्रकार एक शिक्षक को चाहिए कि इन बालकों का समय-समय पर अभिप्रेरित करते रहें, समय-समय पर बालकों को कुछ ऐसी कहानियाँ सुनाते रहें जिनसे उनके अंदर एक प्रेरणा उत्पन्न हो, वो इंस्पायर्ड हो, मोटिवेट हो, ताकि सीखने के लिए वो और ज़्यादा उत्सुकता उनके अंदर बनी रहे, ठीक है। तो विशिष्ट शिक्षा के सिद्धांत हमने डिस्कस कर लिए। पाँच नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। क्वेश्चन कहता है विशिष्ट शिक्षा की क्या आवश्यकता है बताइए। देखिए जो विशेष शिक्षा है इसकी जरूरत क्यों है, टेल, यानी कि बताइए। देखिए विशिष्ट बालकों की विशेषता ये होती है कि सामान्य बालकों की तरह उनमें देखने, बोलने, समझने की क्षमता विकसित नहीं होती, वो एवरेज बालकों से नीचे आते हैं। इसलिए विशेष शिक्षा के द्वारा उनके उद्देश्यों को पूरा किया जाता है। यद्यपि इन बालकों की, किन बालकों की, जो बालक पिछड़े बालक हैं, ठीक है, जो मंद बुद्धि हैं, जो एवरेज से नीचे हैं, इन बालकों की ज्ञानेंद्रियां सही रूप से विकसित या काम नहीं कर पाती हैं, इसलिए इन्हें विशेष निर्देशन की आवश्यकता होती है। इन्हें स्पेशल गाइडेंस चाहिए होता है जो विशिष्ट शिक्षा की के द्वारा पूरा किया जा सके। विशिष्ट शिक्षा के द्वारा दृष्टिबाधित, श्रवण बाधित, मानसिक मंद, अधिगम अक्षम आदि बालकों की पहचान भी की जाती है। विशिष्ट बालक सामान्य कक्षाओं में दिए जाने वाले अनुदेशन से लाभ नहीं उठा पाते हैं, क्योंकि इन बालकों की बौद्धिक क्षमता सामान्य बालकों से या तो अधिक होती है या फिर कम होती है। विशिष्ट बालकों के अभिभावकों, अध्यापकों और प्रबंधकों को बालकों की आवश्यकताओं को समझने में विशिष्ट शिक्षा से सहायता मिलती है। इस शिक्षा से विशिष्ट बालक समाज में अपना समायोजन कर पाते हैं, अपने आप को समाज में एडजस्ट कर पाते हैं। तो ये हमने समझा कि विशिष्ट शिक्षा की आवश्यकता क्यों होती है। तीसरा क्वेश्चन आपसे कहता है, आज ये सभी हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, कल हमने लॉन्ग क्वेश्चंस भी डिस्कस किए थे जो इससे पहले वाली क्लास है उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को नहीं मिला है, तो वो क्लास हो सकता है कुछ लोगों से मिस हो गई हो, लेकिन अगर अभी आप चैनल पर जाएंगे तो या इसी ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं इसका जो प्लेलिस्ट बनी हुई है समावेशी शिक्षा की, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको क्लिक करेंगे तो वहाँ पहुँचेंगे, इससे जस्ट ऊपर आपको क्लास मिल जाएगी।
विशिष्ट शिक्षा और समावेशी शिक्षा में अंतर बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो विशिष्ट शिक्षा है यह प्राचीन यानी कि ये पुराना कॉन्सेप्ट है, समावेशी शिक्षा एक नया कॉन्सेप्ट है। ये अलगाव करती है, ये एकीकरण करती है। अलगाव का मतलब यहाँ पे ये है कि जो बालक जिस श्रेणी का है, जिस उसको जिस वर्ग में रखा गया उसके हिसाब से शिक्षा दी जाए। भाई जो मानस, जो मानसिक रूप से मंदित बालक हैं आप उन्हें अलग तरीके से शिक्षा देंगे, जो दृष्टिबाधित हैं उन्हें आप उसके लिए ब्रेल लिपि वगैरह का यूज़ करेंगे, जो श्रवण बाधित हैं उनके लिए आप अलग तरह की व्यवस्था करेंगे। तो ये इसमें पृथक्करण है, इसमें सबको एक साथ पढ़ावा पढ़ाया जाता है। यहाँ भेदभाव किया जाता है, अंतर किया जाता है, इसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं है। ये संपूर्ण शिक्षा नहीं है, ये संपूर्ण है। ये व्यावसायिक प्रशिक्षण पर बल देती है, क्योंकि जो बालक भाई विकलांग है उसको कुछ इस तरीके की ट्रेनिंग दे दी जाए, कुछ व्यवसाय सिखा दिया जाए ताकि वो इन फ्यूचर दूसरे पर डिपेंड ना होकर के कुछ आत्मनिर्भर होकर के अपना कुछ कर ले, ताकि अपने जीवन यापन कर ले। ये संपूर्ण विकास पर बल देती है, ठीक है। यह साधारण स्कूल प्रणाली से अलग है क्योंकि इसमें बच्चे को विशेष शिक्षा चाहिए होती है। यह साधारण स्कूल में प्रदान की जाती है। विशिष्ट शिक्षा व्यवस्था अपंग बालकों को सामान्य बालकों से अलग कर लेती है। यह व्यवस्था अपंग और सामान्य दोनों को एक साथ एडजस्ट करती है। विशिष्ट शिक्षा केवल अपंग असमर्थ बालकों के लिए है। समावेशी शिक्षा में समावेशी शिक्षा में सभी बच्चों को शामिल किया जाता है। इस शिक्षा से बच्चों में हीनता की भावना आती है कि देखो यार हमको अलग कर दिया, बताओ अगर हम हम आज ऐसे ना होते तो हमको क्यों अलग कर दिया जाता, हम भी इनके साथ पढ़ रहे होते, है ना। लेकिन यहाँ पे यह शिक्षा बच्चों को आत्मविश्वासी और सामाजिक बनाने में सहायक है, क्योंकि इसमें जो है किसी बालक को अलग नहीं किया जाता, सबको एक साथ बैठा करके पढ़ाया जाता है। तो जो बच्चा विकलांग है वो भी सामान्य बच्चे के साथ बैठ करके पढ़ रहा है, तो उसको एक कॉन्फिडेंस आता है कि देखिए हम भी इनके बराबर हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पृथक शिक्षण दिया जाता है। इसमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को सामान्य बच्चों के साथ ही ट्रेनिंग दी जाती है। तो इस तरीके से हमने समझा कि विशिष्ट शिक्षा और समावेशी शिक्षा में क्या अंतर होता है। डिफरेंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट दिया जाता है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स दे दिए जाते हैं, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन दे दिया जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं उन क्वेश्चंस का कलेक्शन आपको मिल जाता है और जितना आपको कंटेंट दिया जाएगा सिर्फ और सिर्फ इस कम से कम समय में आप इतना पढ़ करके बहुत अच्छा कर जाएंगे, ठीक है। उसके लिए आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एंड आपको चारों पेपर का कंप्लीट कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। और जो नोट्स होते हैं उनकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाती है Whatsapp पे, ठीक है। तो उसके लिए आप हमें इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं, नोट्स लेकर के अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। और हाँ, ध्यान रहे, नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से ना कुछ खरीदना है ना कुछ पढ़ना है, जितना हम देंगे सिर्फ उतना आपके लिए पर्याप्त होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कहता है आरटीई 2009 से आप क्या समझते हैं, संक्षिप्त रूप से इसका वर्णन करना। संक्षिप्त वहाँ लिखा होगा जहाँ क्वेश्चन आपका शॉर्ट होगा, ठीक है, और विस्तृत वहाँ लिखा होगा जहाँ आपसे क्वेश्चन लॉन्ग में पूछा जाएगा। तो यहाँ पे संक्षिप्त लिखा है, क्वेश्चन आपका लगभग शॉर्ट में है। चलिए ठीक है, आरटीई 2009 से आप क्या समझते हैं? हमने क्वेश्चंस को इस तरीके से लिखा है कि अगर लॉन्ग में पूछे तो आप लॉन्ग में भी लॉन्ग में भी उसको एडजस्ट कर दें, शॉर्ट में पूछे तो शॉर्ट में भी वो एडजस्ट हो जाए। वर्ष 2002 में संविधान के छियासीवें संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 ए से छः इक्कीस ए में 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया था। इसको प्रभावी बनाने के लिए 4 अगस्त 2009 को लोकसभा में ये अधिनियम पारित किया गया, जो 1 अप्रैल 2010 से पूरे देश में लागू हो गया। इस एक्ट की मदद से देश के गरीब बच्चे भी शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। यह एक्ट सभी के लिए लागू होता है, चाहे वो किसी भी जाति या धर्म का हो, और चाहे वो बालक हो या फिर बालिका, सबके लिए ये लागू होता है, सबके लिए काम करता है। इस एक्ट के लागू होने के बाद भारत की गिनती भी उन 135 135 देशों में की जाती है जहां पर बच्चों के लिए शिक्षा मुफ्त है। आरटीई एक्ट 2009 में 38 धाराएं हैं और इसको 7 अध्यायों में बांटा गया है। आरटीई अधिनियम के कुछ प्रावधान हैं, आइए इन प्रावधानों को हम अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। राइट आरटीई का मतलब राइट टू एजुकेशन। किसी पड़ोस के विद्यालय में प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के लिए बच्चों को अधिकार प्रदान करता है राइट टू एजुकेशन। यह निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने में सरकारों, स्थानीय प्राधिकारी और अभिभावक कर्तव्यों और केंद्र तथा राज्य सरकारों के बीच वित्तीय और अन्य जिम्मेदारियों को भी निर्दिष्ट करता है। अधिनियम छात्र छात्र शिक्षक अनुपात, भवन संरचना, विद्यालय के कार्य दिवस, शिक्षक के कार्य के घंटों संबंधी मानदंडों को सुनिश्चित करता है। यह उपयुक्त रूप से वेल ट्रेंड टीचर्स की नियुक्ति के लिए भी प्रावधान करता है। ठीक है, यह शारीरिक दंड और मानसिक उत्पीड़न अध्यापकों द्वारा निजी ट्यूशन और बिना मान्यता के विद्यालयों को चलाना निषेध करता है, यानी कि बिना आप मान्यता के नहीं चला सकते। ये जो अधिनियम है वो संविधान में प्रतिष्ठापित मूल्यों के अनुरूप पाठ्यक्रम के विकास के लिए भी प्रावधान करता है और जो बच्चे करता है जो बच्चे के समग्र विकास, ज्ञान, संभाव्यता और प्रतिभा निखारने और बच्चे की क्षेत्रवत प्रणाली एवं छात्र केंद्रित ज्ञान की प्रणाली के माध्यम से बालक को डर, चोट और चिंता से मुक्त करना निश्चित करता है। तो इस तरीके से हमने इस राइट टू एजुकेशन क्वेश्चन को समझ लिया। अगला क्वेश्चन कहता है, अपवंचन से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकार बताइए। देखिए, समाज में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सामान्य लोगों के स्तर के अनुरूप उत्थान नहीं कर पाते, यानी कि जो एवरेज लोग हैं, जो सामान्य लोग हैं, उनका जो लेवल है ये उसके हिसाब से आगे नहीं बढ़ पाते और पिछड़ जाते हैं। पिछड़ने के पीछे समुचित साधन, सुविधाएं एवं अवसरों से विमुख होना है। पिछड़ने का मतलब है कि उनके पास समुचित साधन नहीं है, वो सुविधाएं नहीं है, है ना, वो चीज़ें नहीं हैं उनके पास। ऐसे लोगों को वंचित वर्ग या फिर अपवंचन कहते हैं। पोलमैन के अकॉर्डिंग कहा गया है, वंचन निम्न स्तरीय जीवन दशा, यानी कि ऐसे लोगों का जो जीवन है वो निम्न स्तर का होता है या फिर विलगाव की ओर संकेत करता है वंचन, जो कि कुछ व्यक्तियों को उनके समाज की संस्कृति उपलब्धियों में भाग लेने से भी रोक देता है। कुछ लोग इतना पिछड़ जाते हैं, उनका स्तर इतना नीचे गिर जाता है कि समाज के लोग भी उनको दुत्कार देते हैं, धिक्कार देते देते हैं। समाज के जो अहम फैसले होते हैं उनमें उनकी राय नहीं ली जाती, कुछ कार्यक्रम होते हैं जिनमें उन्हें बुलाया नहीं जाता, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अपवंचन के कई प्रकार होते हैं। देखिए, लिंग के आधार पर अपवंचन होता है, जाति के आधार पर भी अपवंचन होता है, क्षेत्र के आधार पर भी अपवंचन होता है, एंड अक्षम व्यक्तियों के आधार पर भी अपवंचन होता है। अब लिंग के आधार पर अपवंचन का क्या मतलब है? लिंग के आधार पर अपवंचन का मतलब है, देखिए हमारा समाज दो भागों में बटा है, पुरुष और महिला। प्राचीन काल से अब तक भारत में महिलाओं की स्थिति हमेशा एक समान नहीं रही है। वैदिक काल में स्त्रियां नीची दृष्टि से देखी जाती थी, हीन दृष्टि से देखी जाती थी। मध्यकाल में इनकी दशा और भी शोचनीय हो गई, दयनीय हो गई। पर्दा प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह आदि ने तो स्त्रियों के लिए कठोर नियम बना दिए थे। स्त्री घर की चार दीवारी में कैद होती गई। उनकी दशा ऐसी हो गई कि पुरुष वर्ग उन्हें उपेक्षित करने लगा और वह समाज में अपवंचित वर्ग की श्रेणी में गिनी जाने लगी। तो लिंग के आधार पर इसी तरीके से अपवंचन हो जाता है। यानी कि क्या हुआ, फिर महिला इतना पीछे हट गई, इतना पीछे चली गई, उसको उसकी इतनी उपेक्षा हुई कि वो अपवंचित वर्ग में आ गई। जाति के आधार पर भी अपवंचन होता है। इतिहास हमें यही बताता है कि समाज में सर्वोच्च स्थिति पर केवल दो ऊपरी जातियों का ही आधिपत्य था, ब्राह्मण और क्षत्रिय। इन्होंने ही दूसरे धर्मों का प्रयोग शुरू कर दिया।
चार वर्णों में सबसे निम्न स्तर शूद्र का था। ये मजदूर, गरीब किसान और नौकर हुआ करते थे। ये केवल ऊपरी तीन वर्गों की एक दास के रूप में सेवा करने के ही योग्य माने जाते थे। इन चार वर्णों के अलावा एक अन्य वर्ग जो सभी से नीचे माना जाता था वो थे अस्पृश्य, बाहरी जाति जिनको कहते हैं। अस्पृश्य के कार्य थे शौचालय और मरे हुए पशुओं की खाल साफ करना। ये सबसे ज़्यादा भेदभाव और शोषित करने वाले कार्य हैं। इन्हें अछूत की श्रेणी में रखा जाता था। इस प्रकार इन दोनों ही वर्गों को समाज ने तिरस्कृत किया और ये जातियां अपवंचित श्रेणी में गिनी जाने लगी। क्षेत्र के आधार पर भी अपवंचन होता है, on the basis of area. जब किसी क्षेत्र को, जब किसी क्षेत्र को ही समाज की मुख्य धारा से वंचित कर दिया जाए तो उसे क्षेत्र के आधार पर अपवंचन कहते हैं। जैसे पिछड़ी जातियां, ये जाति सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़ी हैं। बढ़ई, कुम्हार, दस्तकार, सुनार और गैर खेतिहर उत्पादक मछुआरे इस जाति में शामिल किए गए हैं क्षेत्र के आधार पर, अ, अपवंचन में। फिर है अक्षमता के आधार पर, on the basis of disability. अक्षमता के कारण स्वतः ही आत्मविश्वास का अभाव हो जाता है। जिनके अंदर क्षमता नहीं होती उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस लेवल भी डाउन हो जाता है। और अक्षमता उन बच्चों की पहुंच को सीमित कर देती है। उन्हें ये एहसास बार-बार होता है कि वे कोई कार्य नहीं कर सकते हैं, जिसके परिणामस्वरूप उनको किसी काबिल न होने के भाव, हताशा, शर्मिंदगी आदि का एहसास होता है, जो उनके व्यक्तिगत और सामाजिक विकास को भी प्रभावित करता है। तो इस तरीके से हमने समझा कि अपवंचन होता क्या है और फिर अपवंचन के प्रकार कौन-कौन से हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है आज का। क्वेश्चन कहता है कि सामाजिक रूप से वंचित बालकों का अर्थ और परिभाषा लिखिए। ऐसे बालक जो सामाजिक रूप से पिछड़ गए हैं। देखिए, सामाजिक रूप से वंचित व्यक्ति वो होते हैं जो नस्लीय पक्षपात या सांस्कृतिक पूर्वाग्रह का सामना करते हैं। उन्हें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, विकलांग आदि के रूप में संदर्भित किया जाता है। इस वर्ग से संबंधित बालकों को सामाजिक रूप से वंचित बालकों के रूप में संदर्भित, संदर्भित किया जाता है। ऐसे बालक गरीबी, अशिक्षा और परिवार की निम्न स्थिति के कारण वंचित रह जाते हैं। ऐसे बालक संवेगात्मक रूप से अस्थिर होते हैं। ससमैन के अनुसार, ससमैन कहते हैं कि सांस्कृतिक रूप से वंचित, शैक्षिक दृष्टि से वंचित, असुविधा युक्त, जिनके पास सुविधाएं नहीं हैं, वंचित, निम्न वर्ग, स्वनिम्न सामाजिक आर्थिक समूह जैसे शब्दों का प्रयोग एक दूसरे के लिए किया जाता है, यानी कि ऐसे लोगों के लिए जो सामाजिक रूप से पिछड़े हैं। अगला क्वेश्चन कहता है अनुसूचित जाति का क्या अर्थ है, इसकी परिभाषाएं लिखिए। अनुसूचित जाति का अर्थ देखिए, अनुसूचित जाति जाति प्रथा के परिणाम स्वरूप विकसित उस व्यवस्था के अंग हैं जिसमें मनुष्य मनुष्य के बीच इतना अधिक अंतर किया जाता है कि स्पर्श मात्र से ही, मात्र छू लेने से गैर अनुसूचित या सवर्ण जातियों के लोग अपवित्र हो जाते हैं। उनको इन जातियों से पृथक रहने की व्यवस्था की गई और अनेक प्रकार की जो डिसेबिलिटीज़ हैं वो भी इनके लिए निर्धारित की गई। यहाँ पे डी एन मजूमदार कहते हैं, अस्पृश्य जातियाँ वे हैं जो अनेक सामाजिक और राजनीतिक निर्योग्यताओं की शिकार हैं, डिसेबिलिटीज़ का शिकार हो चुकी हैं। इनमें से अनेक निर्योग्यताएं उच्च जातियों के द्वारा परंपरात्मक परंपरात्मक तौर पर निर्धारित और सामाजिक तौर पर लागू की गई हैं। के एन शर्मा, अस्पृश्य जातियां वे हैं जिनके स्पर्श से एक व्यक्ति अपवित्र हो जाए और उसे पवित्र होने के लिए कुछ ऐसा काम करना पड़े, कुछ धार्मिक करना पड़े, तो वो क्या है, वही जातियां अस्पृश्य मानी जाती हैं जिनके छू देने मात्र से ही लोग अपवित्र हो जाते हैं। ओके, चलिए ये क्वेश्चन हमने समझा अनुसूचित जाति का। अगला क्वेश्चन, पिछड़े बालकों का क्या अर्थ है, परिभाषा के द्वारा स्पष्ट कीजिए। आज ये मोस्टली सारे ही क्वेश्चन आपके शॉर्ट क्वेश्चन है। देखिए पिछड़े बालकों का क्या अर्थ है, जो बालक किसी अन्य की अपेक्षा किसी काम में पिछड़ जाए वो पिछड़े हुए बालक कहलाते हैं। ओके, जबकि शिक्षा के संदर्भ में पिछड़े बालक वे होते हैं जो किसी तथ्य को बार-बार समझाने के बावजूद नहीं समझते और औसत बालकों के समान प्रगति नहीं कर पाते हैं। ये पढ़ने लिखने में कमज़ोर होते हैं, कई बार असफल भी होते हैं। मानसिक रूप से मंद बुद्धि सभी बालक पिछड़ेपन का शिकार होते हैं, किंतु अनेक सामान्य बुद्धि के बालक भी शैक्षिक प्रगति में पिछड़ जाते हैं। जो सामान्य बुद्धि के बालक हैं वो भी शिक्षा में पिछड़ जाते हैं। शॉनेल के शब्दों में कहा गया है कि पिछड़ा बालक वह है जो अपनी ही आयु के अन्य बालकों की अपेक्षा उल्लेखनीय शैक्षिक न्यूनता प्रदर्शित करता है। बार्टन हॉल के अकॉर्डिंग सामान्यतया पिछड़ेपन का प्रयोग उन बालकों के लिए होता है जिनकी शैक्षणिक उपलब्धि उनकी स्वाभाविक योग्यताओं के स्तर से कम हो। तो ये हमने क्वेश्चन समझा कि पिछड़े बालक क्या होते हैं। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि प्रतिभाशाली बालकों का क्या अर्थ है, परिभाषा बताइए। देखिए, वह बालक जिसकी मानसिक आयु अपनी आयु वर्ग के अनुपात में औसत से बहुत अधिक हो, उसे प्रतिभावान या प्रतिभाशाली बालक कहा जाता है। प्रतिभावान बालक ही राष्ट्र के नेता, समाज सुधारक, वैज्ञानिक, इंजीनियर, साहित्यकार और रचनाकार ये सब बनते हैं। प्रतिभानो प्रतिभावान बालक बुद्धि के साथ साथ शारीरिक रूप से, व्यक्तित्व रूप से तथा समायोजन की दृष्टि से भी श्रेष्ठ होते हैं। स्किनर एवं हैरीमैन के अकॉर्डिंग प्रतिभाशाली शब्द का प्रयोग उन एक प्रतिशत बालकों के लिए किया जाता है जो सबसे अधिक बुद्धिमान होते हैं। वहीं पे हैविंगहर्स्ट के अकॉर्डिंग प्रतिभाशाली बालक वे हैं जो समाज के किसी भी कार्य क्षेत्र में निरंतर कार्यकुशलता का परिचय देते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था हमारा प्रतिभाशाली बालक किसको कहते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन, विकलांगों की शिक्षा का क्या उद्देश्य वर्णन कीजिए। और इसके बाद फिर ये क्वेश्चन हमारे एंड हो जाएंगे। ठीक है, और इससे पहले के जो दस क्वेश्चन हमने कराए हैं वो अगर आपने नहीं देखे तो जरूर देखिएगा। जितना आपको कराया जा रहा है पूरा पेपर यहीं से आपको मिलने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। विकलांगों की शिक्षा का क्या उद्देश्य वर्णन कीजिए। देखिए, भारत में करीब 25 लाख बालक शारीरिक और मानसिक तौर पर विकलांग हैं, अतः इनको समाज की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए शिक्षा की व्यवस्था करना अनिवार्य है। विकलांगों की शिक्षा के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित हैं। क्या उद्देश्य? नंबर एक तो व्यावसायिक प्रशिक्षण व्यवस्था, यानी कि इनको व्यवसाय के क्षेत्र में प्रशिक्षण देना। विकलांग बालकों के व्यावसायिक शिक्षण, प्रशिक्षण और जीविकोपार्जन करना अनिवार्य है। इसके लिए विकलांग बालकों को अनेक प्रकार के हस्तशिल्प जैसे कताई, बुनाई, कुर्सी बुनना, लेथ मशीन पर काम करना, चित्रकारी, इन सब चीज़ों के बारे में वेल ट्रेंड किया जाता है, प्रशिक्षण दिया जाता है। सामान्य शिक्षा की व्यवस्था इनके लिए की जाती है। विकलांग बालकों को ऐसी शिक्षा दीक्षा प्रदान की जानी चाहिए कि शिक्षा के बाद उनकी प्रतिभा का समुचित उपयोग संभव हो सके। इसके द्वारा वे उपन्यासकार, कहानीकार, फिल्मकार, संगीतकार आदि बन सकते हैं। और विकलांगों के अतिरिक्त अन्य अंगों का विकास करना, विकल अंगों के अतिरिक्त जो अन्य अंग हैं उनको डेवलप करना। बालकों के वैसे अंग जो पूर्णतः विकल हो गए हैं उन्हें सुधारा तो नहीं जा सकता है, किंतु उनके जो बाकी अंग हैं उनका इस प्रकार विकास किया जाता है कि इससे उनके विकलांग अंगों की यथासंभव क्षतिपूर्ति भी हो सकती है। जैसे नेत्रहीन बालकों में स्पर्श और ग्रहण शक्ति का विकास किया जा सकता है, है ना, वो छू करके सूंघ करके चीज़ों को बता सकते हैं। गूंगे और बहरों के कान और जीभ के अतिरिक्त अन्य अंगों का भी विकास किया जा सकता है। अवकाश के समय, अवकाश के समय का सदुपयोग, यानी कि जो खाली समय है ये उसका सदुपयोग कैसे करें। विकलांग व्यक्ति अपने कुछ अंगों की कमी के कारण अपने समय का समुचित सदुपयोग नहीं कर पाते हैं, अतः उन्हें इस प्रकार से प्रशिक्षित करना चाहिए कि वे अवकाश के समय का समुचित रूप से सदुपयोग करें। शैक्षिक कार्यक्रम की बात की जाए तो विकलांग बालकों की शिक्षा उनकी अक्षमता और बीमारी को ध्यान में रखते हुए ही देनी चाहिए। ओके, तो ये क्वेश्चन हम समझ रहे थे कि विकलांगों की शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है, इसको हमने समझा। अब जो आपकी नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम समझेंगे मानसिक मंदित बालकों की पहचान किस तरीके से की जाती है, इसको समझेंगे क्वेश्चन को। तो ये आज के हमारे दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। दस कल जो हमने क्वेश्चन किए थे उसमें हमने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस जो है लॉन्ग क्वेश्चन लिए थे और आज की क्लास में हमने ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चन का कलेक्शन लिया है। ठीक है, तो इस तरीके से Inclusive Education के बीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं।
और नोट्स अगर आप अभी तक नहीं लिए हैं तो अभी भी आपके पास समय है, इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके आप नोट्स की डिटेल इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, नोट्स लेकर के अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, अभी भी आपके पास समय है, ठीक है। और thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।